गैसों का अणुगतिक सिद्धांत, molecular theory of gases. इसके अंदर काफ़ी कुछ क्वेश्चन हम देख चुके हैं, आगे के हम देख रहे हैं। आप खुद ज़रूर प्रयास करेंगे, आपसे बिल्कुल हो जाएगा। थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रखें, आत्मविश्वास रखें, सभी प्रश्नों को आप पहले प्रयास करें, आपसे बिल्कुल हो जाएंगे। कोई दिक्कत आती है तो आप सॉल्यूशन देखें। शुरू करें। यदि हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के वाष्प घनत्व का अनुपात एक बटा सोलह है, तब नियत दाब पर इनके मध्य इनके वर्ग माध्य मूल वेग का अनुपात क्या होगा? मतलब इनके वर्ग माध्य मूल वेग के मध्य आपको अनुपात बताना है। तो देखो साहब, वर्ग माध्य मूल वेग का सूत्र सभी को ध्यान है। दो वीडियो से हम इन्हीं सूत्र के ऊपर क्वेश्चन करते हुए आए हैं अभी तक, है ना। उसी पे आधारित क्वेश्चन है। इसके अंदर थोड़ा सा आपको चेंज करना है और क्वेश्चन आपसे इजीली हो जाएगा। थोड़ा सा दिमाग लगाना है। अब हर क्वेश्चन में थोड़ा दिमाग तो अपने को लगाना पड़ेगा, है ना सब। तो करो एक बार प्रयास। हाँ, वीडियो पॉज करके आप ज़रूर प्रयास करें। इसके अंदर देखो साहब क्या करना है आपको, इनके वाष्प घनत्व का अनुपात दे रखा है आपको, यानी कि आपको रो दे रखा है, है ना। वाष्प घनत्व यानी रो घनत्व, रो का अनुपात दे रखा है आपको, और आपको वर्ग माध्य मूल वेग यानी कि वही वी आर एम एस का अनुपात निकालना है आपको। तो फॉर्मूला तो वही लगाना है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे आपको दिमाग लगाना है। तो देखो क्या करना है, यहाँ पे क्या करेंगे हम, हमारा फॉर्मूला तो वही वी आर एम एस वाला, वी आर एम एस बराबर under root three R T upon M. Clear, formula वही है। इसके अंदर आदर्श गैस समीकरण आपने सभी ने पढ़ रखी है, उससे हम पी वी बराबर आर टी से थोड़ा सा चेंज करेंगे। देखो पी वी बराबर आर टी हम लिख सकते हैं आदर्श गैस समीकरण से, और इसके अंदर वी क्या है, आयतन। आयतन को हम क्या लिख सकते हैं, द्रव्यमान बटा घनत्व लिख सकते हैं। तो द्रव्यमान बटा घनत्व बराबर आर टी। तो इससे हम अगर घनत्व की वैल्यू निकालें तो सभी पक्षांतरण कर दें तो अच्छा, घनत्व नहीं निकाल के रुक जाओ। देखो हम किसकी वैल्यू निकालते हैं, P बटा रो, यानी कि P बटा रो को हमने वहीं लिखा रहने दिया है और M को हम इधर पक्षांतरण करके इधर ले आए हैं, आर टी अपॉन एम। कोई दिक्कत यहाँ तक? आदर्श गैस समीकरण लगाई है, इसके अंदर द्रव्यमान बटा घनत्व हमने आयतन की जगह रखा है और उसके अंदर फिर हमने P बटा रो रहने दिया और इधर ले आए आर टी अपॉन एम। ये क्यों किया? क्योंकि ये जो हमारा फॉर्मूला था पहले वी आर एम एस वाला, इसके अंदर आर टी अपॉन एम आ रहा है लेकिन रो कहीं नहीं आता है। लेकिन जबकि हमको सवाल में किसकी ज़रूरत है, घनत्व यानी कि रो की ज़रूरत है। तो हमने क्या किया, आर टी अपॉन एम की जगह क्या लेंगे अब अपन, पी अपॉन रो। क्लियर? ये समीकरण में कहाँ से आया वो बताने के लिए मैंने बताया है। अब आर टी अपॉन एम की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, पी अपॉन रो। क्लियर? तो मैं अब लिख देता हूँ इक्वेशन वी आर एम एस बराबर Under root three R T upon M की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, पी अपॉन रो। क्लियर। अब यहाँ पे दो बातें हैं, मतलब गैसें दो हैं, तो एक के लिए वन वन वाला ले लेते हैं, एक के लिए टू टू ले लेते हैं। मैं दो समीकरण बना देता हूँ, वी वन बराबर under root three P upon rho one और दूसरी समीकरण हो गई वी टू बराबर under root three P upon rho two. Clear. अब क्या कर सकते हो, समीकरणों को आपस में भाग दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं साहब। तो V one upon V two क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। अब इसके अंदर आपको सीधा सीधा दिख रहा है थ्री पी से थ्री पी कट जाएगा, केवल क्या बचेगा अंडर रूट में एक बटा रो वन एक बटा रो टू, है ना। तो ये बटे में है तो ये ऊपर चला जाएगा और ये वाला नीचे आ जाएगा। तो आपको V one upon V two क्या मिल जाएगा साहब, V one upon V two मिल जाएगा हमको under root rho two upon rho one, है ना। थ्री पी से थ्री पी क्यों कट गया साहब, क्योंकि आपको क्वेश्चन में दे रखा है कि दोनों के लिए पी जो है आपका वैल्यू क्या है, फिक्स है, दाब नियत है, आपको क्वेश्चन में दे रखा है, है ना। इसलिए आपने थ्री पी से थ्री पी तो काट दिया, बचा केवल रो वन और रो टू, है ना। तो वो नीचे बटे में थे तो वो ऊपर चला गया, तो ये आपको मिल गया। बस अब इसके अंदर आप सीधा सीधा आपको रो वन और रो टू का वैल्यू आपको अनुपात में दे रखा है। कितना दे रखा है साहब, रो वन अनुपात रो टू आपको एक अनुपात सोलह दे रखा है, है ना। कितना दे रखा है, एक अनुपात सोलह आपको दे रखा है। एक अनुपात सोलह मतलब rho one upon rho two है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, चलो क्या करें अपन दोनों पक्षों में, देखो साहब हम क्या करते हैं, rho one upon rho two है तो आप क्या कर सकते हो, इनका आपको दे रखा है V one upon V two बराबर under root rho two upon rho one, जबकि आपको दे क्या रखा है रो वन अनुपात रो टू, है ना। कितना दे रखा है, एक अनुपात सोलह, यानी कि मतलब क्या होता है एक बटा सोलह। लेकिन आपके यहाँ पे क्या है rho two upon rho one है ना, यानी कि आपको क्या लिखना पड़ेगा सोलह बटा एक। तो V one upon V two कितना आ जाएगा, अंडर रूट सोलह बटा एक। तो इसको अंडर रूट हटाओगे तो कितना हो जाएगा, सोलह का हटेगा चार और एक का तो एक, यानी कि चार बटा एक। तो देखो ऑप्शन चार बटा एक। क्लियर है, समझ में आया? कुछ नहीं, फॉर्मूला हमने वही लगाया, उसके अंदर हमने थोड़ा सा चेंज क्या किया, आर टी अपॉन एम की जगह आदर्श गैस समीकरण से हमने रो पी बटा रो हमने निकाल के value R T upon M की जगह रखा है, है ना। बाकी वही फॉर्मूला लगाया है, एकदम इजी है। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, रिवर्स मार के वापस देखो, इजीली समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है साहब, इसी पे आधारित और भी अपन प्रश्न कर रहे हैं। जितने भी प्रकार के जो प्रश्न बनते हैं उतने सभी प्रकारों को अपन ने लेने की कोशिश की है, है ना। एक ही प्रकार को बार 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 तो आप ये खुद प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक तरीका आपने समझ लिया, उसके आधार पे आप प्रश्न कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे तो हम जितने प्रकार के अलग अलग क्वेश्चन देख सकते हैं वो देखने की कोशिश कर रहे हैं। आगे देखो, आदर्श गैस का 27 डिग्री सेल्सियस से ताप बढ़ाकर 127 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है, तब वी आर एम एस में कितने प्रतिशत वृद्धि होगी?
तो देखो ऐसे सवाल को समझने के लिए सीधी सी बात है, आपको कभी अपने गणित में आठवीं नौवीं दसवीं में पढ़ रखा है, जैसे किसी वस्तु का मूल्य साठ रुपया है, ठीक है साहब, कुछ समय बाद उसका मूल्य बढ़ के अस्सी रुपया हो गया, तो इसके मूल्य में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई, ऐसा क्वेश्चन आते थे। तो क्या करते थे तब, जैसे साठ से अस्सी हो गया तो क्या करते हो आप, अस्सी माइनस साठ यानी कि कितनी वृद्धि हुई बटा पहले कितनी था बटा साठ इंटू हंड्रेड करते थे ऐसे गणित में, है ना, कि साठ रुपया पहले मूल्य था फिर बढ़ के अस्सी हो गया तो कितना प्रतिशत बढ़ा, तो अस्सी माइनस साठ बटा साठ इंटू हंड्रेड ऐसे करते थे। बस वैसा ही यहाँ पे आपको करना है। यहाँ पे गैस तो वही है आदर्श गैस, लेकिन दोनों का कंडीशन टेम्परेचर के हिसाब से अलग अलग बैठेगा। तो एक के लिए वी आर एम एस सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पे निकालेंगे, एक के लिए एक सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पे निकालेंगे, और दोनों वी आर एम एस की वैल्यू आने पे हम क्या करते हैं, जैसे अभी जो किया ना साठ माइनस अस्सी माइनस साठ बटा साठ इंटू हंड्रेड, बस वैसा ही कंसेप्ट यहाँ पे लगाना है, है ना। तो देखो क्या करते हैं, दोनों के लिए वही वी आर एम एस का फॉर्मूला सभी को पता है, under root three R T upon M, है ना। तो बार बार नहीं लिखते हैं, डायरेक्ट में लिख देता हूँ, under root three R T two upon M, यानी कि सेकंड वाला माइनस फर्स्ट वाला, under root three R T one upon M upon first वाला three R T one upon M into hundred. Clear. अब three R upon under root three R upon M, three R upon M, three R upon M सब में कॉमन है, कट जाएगा, तो क्या मिलेगा आपको, under root T two minus under root T one upon under root T one into hundred. Clear. T two और टी वन की वैल्यू रखो, डिग्री सेल्सियस में वैल्यू गलती से भी मत रख देना, हमको केल्विन में निकालना होता है टेम्परेचर, ठीक है साहब। तो कन्वर्ट आप कर लेंगे, तो 127 को कन्वर्ट करेंगे केल्विन कितना आ जाएगा, 400 माइनस सत्ताईस को करेंगे 300 बटा अंडर रूट तीन सौ इंटू सौ। इसको सॉल्व करोगे कितना आ जाएगा, 20 माइनस अंडर रूट तीन सौ की वैल्यू लगभग 17.32 के आसपास होती है, बटा सत्रह पॉइंट बत्तीस इंटू हंड्रेड, है ना। अब जोड़ बाकी गुणा भाग थोड़ा आपके हवाले सौंप सकते हैं, कुछ नहीं करना है, बीस में से सत्रह माइनस बत्तीस गया, कट के भाग देंगे, जोड़ बाकी गुणा भाग बताने जाऊंगा तो वीडियो आधे घंटे का बन जाएगा भाई। हाँ, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह पॉइंट पाँच के आसपास आएगा, ठीक है साहब। गुणा भाग आप खुद करेंगे, कैलकुलेटर का उपयोग नहीं करेंगे, आपके हाथ में प्रैक्टिस इतनी हो जानी चाहिए, है ना। तो ये आपका लगभग आंसर आ जाएगा पंद्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत, यानी कि डी। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना। फॉर्मूले वही हैं, कंसेप्ट वही है, थोड़ा सा आगे पीछे हेर बदल कर सकते हैं हम, ठीक है। हम्म, आगे देखो, किसी गैस के अणु की वर्ग माध्य मूल चाल क्या होगी साहब, लगाओ थोड़ा सा दिमाग लगाओ, पढ़ो ऑप्शन।
इसको पढ़ने के लिए आपको सीधा सा है भाई, फॉर्मूला आप सभी को ध्यान है, क्या होती है वर्ग माध्य मूल चाल, under root three R T upon M, है ना। यानी कि इसका मतलब इस फॉर्मूले में कहीं भी P तो नहीं है, प्रेशर की बात नहीं है, इसका मतलब जो आपका वर्ग माध्य मूल चाल होता है वो प्रेशर यानी कि गैस से तो स्वतंत्र होता है, इसका मतलब गैस के दाब से तो स्वतंत्र, यानी कि या तो पहला ऑप्शन या तीसरा ऑप्शन। अब इसके अंदर क्या कह रहा है, ताप के केल्विन के समानुपाती होता है, डायरेक्ट समानुपाती नहीं होता है, उसके वर्गमूल के समानुपाती होता है। ये ऊपर अंडर रूट दिख रहा है ना, बस। तो क्या हो गया आंसर आ गया आपका सी, कि गैस के दाब से स्वतंत्र परंतु केल्विन ताप के वर्गमूल के समानुपाती होता है। ओके, नेक्स्ट, किसी गैस के पांच अणुओं की चालें स्वच्छ मात्रकों में डैश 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 दे रखी हैं, यानी कि दो तीन चार पाँच छः दे रखी हैं, इन अणुओं की वर्ग माध्य मूल चाल होगी। तो ये क्वेश्चन एक प्रकार से फिजिक्स का नहीं होके मैथ्स का है, लेकिन आपको इसमें पूछ लिया है क्योंकि हर कोई आदत पड़ गई है वर्ग माध्य मूल चाल निकालने के लिए under root three R T upon M वाला फॉर्मूला लगाने की, है ना। तो ये सोच रहे होंगे यहाँ तो ना आर, आर तो चलो हमको पता है, ना टी है ना एम है, करे क्या। तो यहाँ पे वो नहीं है, यहाँ पे आपको सीधी सीधी सी गणित लगानी है, यहाँ पे कोई आपको वहाँ पे ये फॉर्मूला नहीं लगाना है, है ना। नाम से ही स्पष्ट है आपको क्या करना है। देखो वर्ग करना है, फिर उसका माध्य निकालना है, फिर उसका मूल यानी कि वर्गमूल करना है। क्लियर? तो क्या करोगे साहब, छोटी सी गणित है, लगाओ। हम्म, क्या करेंगे, दो तीन चार पाँच छः, तो कुछ नहीं करना है आपको, सभी का वर्ग करना है। दो स्क्वायर, तीन स्क्वायर, चार स्क्वायर, पाँच स्क्वायर, छः स्क्वायर। अब क्या होता है, हमेशा आपको पता है किसी भी चीज़ का माध्य निकालना होता है तो क्या करते हैं, उन सभी को क्या करते हैं, जोड़ते हैं, है ना, और फिर जितनी भी संख्या है उसका भाग देते हैं। तो कितनी संख्याएं हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच का भाग देते हैं, ठीक है। और अंत में मूल यानी कि उस पूरे का क्या करना है आपको, वर्गमूल, बस ये करना था। अब इसको थोड़ा सा सोल्व करेंगे, सोलह तो आप कर लेंगे, गोड़ बाकी गुणा भाग करेंगे साहब, तो ऊपर ऐड करेंगे कितना आ जाएगा ये, लगभग नब्बे बटा पाँच, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट अट्ठारह। तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो आप, अभाज्य गुणनखंड कर सकते हो, है ना। तो अट्ठारह को आप लिख सकते हो दो इंटू तीन इंटू तीन, तो ये जोड़े में होता है, एक बार आ जाता है, तो ये आ जाएगा तीन अंडर रूट दो, तीन इंटू अंडर रूट दो की वैल्यू होती है एक पॉइंट चार एक चार, तो इसका आप आपस में गुणा करोगे लगभग वैल्यू आ जाएगी चार पॉइंट दो चार। तो ऑप्शन देखो चार पॉइंट दो चार ये डी। क्लियर? इसके अंदर थोड़ी सी मैथ लगानी थी।
बिल्कुल आगे बढ़ें। देखो सब लास्ट क्वेश्चन देखो, कमरे के ताप यानी कि 27 डिग्री सेल्सियस, तो आपको नहीं दिया हो तो भी आपको ध्यान रखना है, जनरली कमरे का ताप यानी कि 27 डिग्री सेल्सियस यानी कि 300 केल्विन लिया जाता है। ओके, तो नहीं बताया हो तो भी आपको याद रखना है। हाइड्रोजन को नियत दाब पर कितने ताप तक गर्म किया जाए कि उसके अणुओं की वर्ग माध्य मूल चाल आरंभिक मान की दो गुनी हो जाए? तो क्या होगा साहब, लगाओ दिमाग, फॉर्मूला वही लगाना है, कोई चेंज नहीं है। देखो फॉर्मूला वही है, वी आर एम एस बराबर under root three R T upon M. Clear. तो इसके लिए हम पहले वी वन ले लेते हैं। वी वन बराबर दो कंडीशन बन रही है तो दो कंडीशन में पहले हम वी वन ले लेते हैं। इसके अंदर थ्री आर टी कितना दे रखा है आपको, सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, तो उसको केल्विन बदल दिया तो कितना हो गया तीन सौ बटा एम। ओके, अब गैस वही कंडीशन, बस टेम्परेचर बदल दिया है। कब तक, जब इसका वी आर एम एस पहले वाले का डबल नहीं हो जाए, है ना। तो यहाँ पे वी वन जो है आर एम एस आप लिख देना, तो जो वी वन है वो क्या हो जाना चाहिए, नेक्स्ट वाले में डबल हो जाना चाहिए, यानी कि टू we one. Clear, question में आपको दे रखा है कि डबल हो जाना चाहिए, इसका मतलब वी वन का हमने क्या कर दिया, टू वी वन बराबर under root three R T upon M. Clear, इसके अंदर ये जो टी है वो आपको निकालना है, यही टी आपको ज्ञात करना है। ओके, तो अब क्या कर सकते हैं, हम दोनों इक्वेशन को भाग दे दें। चलो दे दो साहब, वी वन से वी वन कट गया, under root three R M से under root three R M cut गया, तो क्या बचा, देखो बचा आपका एक बटा दो बराबर अंडर रूट तीन सौ बटा अंडर रूट टी। क्लियर, तो अब आप क्या कर सकते हो, दोनों पक्षों को क्या कर दो, वर्ग कर दो भले, तो एक बटा चार बराबर तीन सौ बटा टी, तो टी आ जाएगा, इधर चला जाएगा, गुणा हो जाएगा, तो टी आ जाएगा आपका तीन सौ इंटू चार यानी कि लगभग बारह सौ केल्विन। अब आपको ऑप्शन में केल्विन में ना देकर डिग्री सेल्सियस में दिया है तो डिग्री सेल्सियस में निकाल लो, माइनस दो सौ तिहत्तर कितना आ जाएगा ये नौ सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। देखो ऑप्शन नौ सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस आ गया, कोई दिक्कत नहीं आई है ना। फॉर्मूले वही हैं, हर एक में थोड़ा बहुत चेंज आपको करना होता है, बाकी इजीली क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है साहब, बस पढ़ते रहो, मस्त रहो, खुश रहो, प्रकृति का ध्यान रखो, थोड़ा प्रकृति के लिए कुछ करो, उससे हरदम आप सांस ले रहे हो, ऑक्सीजन ले रहे हो, बदले में उसको भी कुछ ज़रूर दो, है ना। चलो ठीक है, धन्यवाद।